हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे सैपटेक technical analysis में। आज हम इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों के सामने Nifty और बैंक Nifty का और कुछ स्टॉक पे analysis करेंगे। उससे पहले मेरा स्टैंडर्ड सा डिस्क्लेमर है कि जो भी मेरी स्टडी और analysis है ओनली एजुकेशनल लर्निंग पर्पस है, ना कि ट्रेडिंग पर्पस है। ट्रेड करने से पहले जरूर अपनी स्टडी और analysis कर लें, क्योंकि इस वीडियो में दिए गया कोई भी लेवल, कोई भी analysis only educational learning purpose से है, क्योंकि हमारी उसमें कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कोई भी प्रॉफिट या लॉस में। तो आगे हम देखेंगे Nifty की जो क्लोजिंग हुई है क्या लेकर के आया है, कल के लेवल क्या होगा, किस बेसिस पे बाई या सेल होगा, कौन से लेवल पे बाई सेल बनता है, उसकी कंप्लीट स्टडी analysis करेंगे। उससे पहले अगर आप चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे कोई भी वीडियो लेटेस्ट ऐड हो तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन आए हुए थे बहुत सारे स्टॉक में, उसकी कंप्लीट स्टडी analysis मैं कल से आप लोगों को देने की कोशिश करूँगा। बहुत सारे स्टॉक को like Bank of India, B E L, India Cement, P F C, R E C, ये सारे स्टॉकों पे मेरे से लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से स्टॉक analysis पूछा जा रहा है। और इस इस गिरावट के माहौल में कौन से स्टॉकों पे स्टॉक अच्छा वैल्यूएशन वाइज बाइंग लेवल आ चुका है, किसको बाई या सेल करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए, उसकी कंप्लीट स्टडी analysis करेंगे। तो सबसे पहले आप लोगों से ए, को जो मैं analysis का लाइव सेशन में करके दिया था, लाइव से लाइव वीडियो के माध्यम से, कि Nifty अगर ग्यारह हज़ार दस हज़ार चार सौ के ऊपर सस्टेन करे तो इस क्लोजिंग हो तो हम वीकली ब्रेकआउट लेवल देखेंगे। लेकिन आज जिस तरीके से नीचे के लेवल से बाउंस हुआ है, एक तरीके से एक शॉर्ट टर्म बॉटम का सिग्नल देख दिख रहा है। लेकिन ये ये कम से कम थ्री डेज सस्टेन होना चाहिए टू हंड्रेड के लेवल को जो आज होल्ड किया है, कम से कम तीन दिनों तक इस लेवल को होल्ड करके फाइव हंड्रेड सिक्स हंड्रेड की तरफ मार्केट चले तो ये बाउंस अच्छा खासा स्टॉक पे भी तेज़ी लाने की कोशिश करेगा। तो हम जानने की कोशिश करेंगे। उससे पहले मैंने कल फ्राइडे के सेशन में रिलायंस इंडस्ट्री का कंप्लीट स्टडी analysis किया था कि सेवेंथ अक्टूबर तक इसका बॉटम बन जाएगा और वन थाउजेंड फिफ्टी फाइव पे स्ट्रॉन्ग अच्छा खासा लेवल analysis करके दिया था। उस लेवल से आज नीचे गया और सेवेंथ अक्टूबर को मार्केट बंद होने के कारण कल मीन्स आज का जो सेशन था ये एक बॉटम आउट पैटर्न बनने के चांसेस थे। और कल लाइव में भी आके बोला था वन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, उसके नीचे नहीं जाएगा। ये बेस्ट बाइंग अपॉर्चुनिटी है शॉर्ट टर्म के पर्पज से। और रिलायंस में ही आज ऊपर के लेवल पे मार्केट को खींच के लाया है, तो रिलायंस पे मेरा पॉजिटिव व्यू है शॉर्ट टर्म के लिए। लेकिन अब Nifty के कौन से लेवल पे बाइंग या तेज़ी या मंदी देखी जाएगी कल के सेशन में, उसकी स्टडी analysis कर ले तो आज एक तरीके से लॉन्ग बिल्डअप देखा जा रहा है। आप देख रहे हैं स्क्रीन पे लॉन्ग बिल्डअप देखा जा रहा है। One lakh twenty eight thousand share add हुआ है आज के सेशन में। प्रीमियम में भी अच्छा खासा बढ़ोतरी हुआ है, वॉल्यूम वाइज सेम है। तो बैंक Nifty का जो लेवल है कल के लिए ten thousand three hundred seventy five और ten thousand three hundred ninety two के ऊपर सस्टेन करता है तो ये तेज़ी दस हज़ार चार सौ चालीस, ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, रेजिस्टेंस है दस हज़ार चार सौ चालीस के आसपास से फिर से प्रॉफिट बुकिंग आए तो ये ध्यान देना होगा कि ten thousand three hundred twenty का लेवल ना टूटे और इस लेवल को होल्ड करके बाजार दोबारा से अगर ये ten thousand four hundred forty के नीचे फिसलने के बाद एक फिर से दोबारा ब्रेक करे तो ten thousand four hundred sixty six और ten thousand five hundred thirty seven तक जा सकता है। एक्चुअली एक्सटेंडेड Target के ऊपर भी जा सकता है मार्केट, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ओवरसोल्ड टेरिटरी में है। तो बाजार में बाउंस आता है तो बहुत अच्छा खासा रिकवरी होने के चांसेज है। तो अब ऊपर के लेवल पे अभी शॉर्ट बिल्कुल नहीं बनता है, नीचे के लेवल पे रिस्क लेकर के बाइंग किया जा सकता है। रिस्क कहाँ लेना चाहिए, तो रिस्क लेना चाहिए लोअर लेवल पे। अगर ten thousand three hundred twenty का लेवल टूटे तो ten thousand two hundred thirty और ten thousand one hundred sixty पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, वन हंड्रेड सिक्सटी पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, वहाँ पे क्लोजिंग बेसिस पे दस हज़ार एक सौ बीस का स्टॉप लॉस लगा करके बाइंग अपॉर्चुनिटी देखा जा सकता है Nifty के केस में। दस हज़ार एक सौ बीस का क्लोजिंग बेसिस पे स्टॉप लॉस लगा करके बाइंग अपॉर्चुनिटी देखा जा सकता है। तो मार्केट में कल कौन सा स्टॉक में तेज़ी रहेगा जिसके कारण से Nifty ऊपर की तरफ खींच के आएगा, उसकी भी मैं analysis करूंगा इस वीडियो के अंत में और लाइव आकर के भी आप लोगों के सामने मैं शेयर करूंगा। तब तक के लिए Nifty का जो मेरा व्यू है कल पॉजिटिव बाइंग के पर्पज़ से मेरा व्यू पॉजिटिव डायरेक्शन में ही रहने के चांसेस है। जिस तरीके से रिलायंस में बॉटम बना है, कहीं ना कहीं कल बहुत सारे स्टॉकों में बॉटम आउट होने की तैयारी करेगा। तो अब हम देखते हैं बैंक Nifty का क्या लेवल है। तो बैंक Nifty का लेवल आप लोगों को, अगर आप इस वीडियो को, इस चैनल को सीरियसली अगर वॉच कर रहे हैं तो बहुत ही अच्छा स्टडी करने का, मैं स्टडी कराने का कोशिश करता हूं, इसलिए इस चैनल के किसी भी वीडियो को मिस करने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि मेरा व्यू यहाँ पे सॉफ्टवेयर बेचने का, किसी को टीच कराने का, अपनी सर्विसेज बेचने के पर्पज़ से मैं नहीं आता हूँ, क्योंकि हम मुझे पता है कि बहुत सारे जो ट्रेडर इन्वेस्टर कम्युनिटी के लोग हैं उनको अच्छा खासा लोगों को बेवकूफ़ बना करके पैसा लूटा जाता है। लेकिन मैं कोशिश करता हूं कि जो भी मेरा लेवल हो सटीक हो, क्योंकि जो लेवल होता है वो सटीक काम करता है। आप मेरा सॉफ्टवेयर लो या ना लो, लेकिन मैं Nifty का जो मैं analysis करता हूँ, जो मैं मार्केट का व्यू देता हूँ, एक तरीके से अस्सी टू निन्यानवे परसेंट मैं कोशिश करता हूँ कि एक्यूरेट लेवल analysis कराया जाए। कल मैंने बैंक Nifty का लेवल दिया था कि twenty four thousand two hundred forty के नीचे की क्लोजिंग नहीं होना चाहिए और वहाँ पे सपोर्ट लेकर के बाउंस आना चाहिए, और आज हमने ten twenty four thousand two hundred forty से ही बाउंस देखा, एग्जैक्ट उसी लेवल से बॉटम बना करके।
मार्केट मूव लिया। कल लाइव मैं नाइट के इलेवन थर्टी में ऑलमोस्ट आया था और लाइव लेवल दिया था, वीकली analysis और ये क्लोजिंग बेसिस पे लेवल दिया था। और वहाँ से जिन लोगों ने भी बाई किया तो उसी लेवल से लगभग पाँच सौ पॉइंट Nifty में तेज़ी आई थी, बैंक Nifty में तेज़ी आई थी। तो उस बाउंस को जिन्होंने प्ले किया, अच्छा खासा पैसा भी बनाया। बहुत सारे सब्सक्राइबर जो मेरे हैं उन्होंने मुझे व्हाट्सएप भी किया और मैं खुश होता हूं कि ऐसे माहौल में भी अगर आप लोगों का पैसा बनता है तो मुझे खुशी होती है। इसलिए लेवल को ज़रूर रिस्पेक्ट करें, व्यू कुछ भी हो, निगेटिव पॉजिटिव। मेरे व्यू पे भी लोग जाते हैं कि आप, क्योंकि मैं अपनी स्टडी करते करते मैं कुछ लॉन्ग टर्म analysis पे भी चला जाता हूँ, पुराना आगे का फ्यूचर प्रेडिक्ट भी करता हूँ, जिसके कारण से लोग पॉजिटिव निगेटिव आ जाते हैं। लेकिन लेवल जो दिख रहा है उसको जरूर रिस्पेक्ट करना चाहिए। तो बैंक Nifty का जो कल के लिए सपोर्ट होगा, बैंक Nifty में अच्छा खासा स्टॉकों में बाउंस देखा गया, ये बाउंस कहाँ तक लेके आ सकता है और कौन से स्टॉक में बॉटम बनेगा उसकी भी मैं स्टडी analysis करूंगा। तो bank Nifty twenty four thousand six hundred twenty के आसपास की क्लोजिंग हुई है कल के सेशन में। अगर bank Nifty twenty four thousand seven hundred के ऊपर क्या लेवल पे सस्टेन करता है तो ये bank Nifty twenty four thousand nine hundred तक जा सकता है और twenty four thousand five hundred fifty three का एक स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉस होना चाहिए। अगर उसके नीचे फिसलता है तो हम सबसे पहले सेल नहीं करेंगे, इसका वेट करेंगे twenty four thousand three hundred thirty five और twenty four thousand two hundred forty level टूटे तो एक जो बाउंस जहां से आ सकता है वहां पे बाइंग अपॉर्चुनिटी लेना चाहिए। वो बाइंग लेवल है twenty four thousand one hundred fifty के जोन में, सिक्सटी के जोन में आता है, कैश का लेवल है, वहां पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखा जा सकता है। Target जो होगा again twenty four thousand seven hundred के ऊपर तेजी देखी जाएगी, जिसका target twenty four thousand five hundred तक हो सकता है। तो ये बैंक Nifty पे मेरा व्यू है और Nifty पे भी मैंने इस वीडियो के माध्यम से व्यू दिया है। लेकिन D H F L D H F L में एक तरीके से बहुत बड़ा गिरावट देखा गया है। ये गिरावट डी एच एफ एल के लिए ये ये क्या प्रेडिक्ट कर रहा है, तो डी एच एफ एल में जो टू सिक्सटी के जोन को ब्रेक किया है तो एक तरीके से वीकली ब्रेकडाउन हुआ है। लेकिन डी एच एफ एल का लॉन्ग टर्म जो सपोर्ट है वहाँ से एक दोबारा बाउंस आएगा, लेकिन अब टाइम वाइज थोड़ा सा टाइम लग सकता है। इस स्टॉक में five percent open interest add हुआ है, वॉल्यूम में भी बढ़ा है, लेकिन ये ओवरसोल्ड टेरिटरी में है। थ्री हंड्रेड थर्टी का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस ये डेवलप कर चुका है, थ्री हंड्रेड थर्टी के आसपास ये जाएगा और जल्दी ही जाएगा। लेकिन इसके लिए जो Target है, कल अगर किसी भी कारण से किसी भी कारणवश टू थर्टी के ऊपर सस्टेन करे तो ये टू फिफ्टी टू सेवेंटी के आसपास जाएगा और वहाँ पे जो लोग नीचे के लेवल पे बाई करते हैं उनको प्रॉफिट बुक करना चाहिए। नीचे का जो लेवल है जिन लोगों ने नहीं बाई किया है वन एटी के आसपास स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, तो वहाँ पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखी जा सकती है। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि वहाँ पे आएगा। अगर वहाँ आएगा तो बहुत बड़ी बाउंस भी देखा जा सकता है जो टू थर्टी टू फिफ्टी तक लेके आ सकता है इस स्टॉक को। तो ये रहा डी एच एफ एल और स्टॉक पे analysis. और आगे भी मैं आप लोगों से कांटेक्ट कम्युनिकेट करूंगा थ्रू अदर वीडियो, क्योंकि बहुत सारे पी एस यू बैंकों पे, पी एस यू कंपनियों, B E L, Bank of India, R E C, P F C, P T C, इस सारे स्टॉकों पे मुझे analysis करना है। इन स्टॉकों का बॉटम कहाँ बनता है, इन स्टॉकों को लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से किस लेवल पे बाई किया सकता है, पहले से जिन लोगों ने बाई किया उनको इस स्टॉक में क्या करना चाहिए, उसकी कंप्लीट स्टडी analysis मैं करने की कोशिश करूँगा। तब तक के लिए मैं नेक्स्ट वीडियो तक के लिए आप लोगों से यहीं पे इसको क्लोज करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे मिलूँगा। Okay, bye.